Hello guys, welcome to PrepKit YouTube channel. IIT JAM 2023 का एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम उसी के बारे में डिटेल में बात कर रहे होंगे। एक एक स्टेप गाइस हम यहाँ पर देख रहे होंगे कि आपको कैसे क्या करना है, यहाँ तक कि Declaration form को भी डिस्कस कर रहे होंगे कि किस तरह से फिल करना है। नीचे गाइस आपको यहाँ पर टाइम स्टैम्प भी मिल जाएंगी, ठीक है, तो आप वहाँ पर उनसे भी अपने पोर्शन के ऊपर स्विच कर सकते हो। और गाइस इस वीडियो के अंदर ना आपको मैक्सिमम चीज़ों का आंसर मिल जाएगा। यार देखो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के यार अलग अलग से क्वेरी आती रहती हैं, तो यार बार बार पूछें कोई सेंस नहीं है, इस वीडियो को देख लो, आपको एक एक चीज़ यहाँ पर क्लियर हो जाएगी, राइट। तो आओ फिर शुरू करते हैं इस सेशन के साथ, one by one step by step देख रहे होंगे हर एक चीज़ को। ओके, तो गाइस देखो यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले यार देखो आपको क्या करना है, जैम की वेबसाइट पे जाना है, यहाँ पर आप Login करोगे जैसे कि आपने पहले फॉर्म भरते टाइम भी किया था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका नाम लिखा होगा और यहाँ पर गाइस आपकी एनरोलमेंट आईडी लिखी होगी। अगर इनकेस आपको कहीं पर फॉर्म में एनरोलमेंट आईडी फिल करनी है तो वो यहाँ से आपकी हो रही होगी, ठीक है। जैसे कि आपकी I guess जो Declaration form है वहां पर भी एनरोलमेंट आईडी लिखनी है, तो एनरोलमेंट आईडी आपके पास यहाँ पर लिखी होगी, आप इधर से उसको नोट कर सकते हो उधर, ठीक है। अब इसके बाद आपको कहाँ पर जाना है, तो गाइस यहाँ पर नीचे क्या है, admission Form Filling का यहाँ पर आपको बटन मिला हुआ है, यहाँ पर नीचे बॉटम राइट में, तो आप इसके ऊपर क्लिक करोगे और फिर आप पहुंचोगे नेक्स्ट स्टेप पर, ठीक है। अब आपका यार नेक्स्ट स्टेप क्या है, यहाँ पर गाइस अगेन आपके एनरोलमेंट आईडी लिखी हुई है, आपका नेम होगा, ईमेल आईडी होगा, फोन नंबर होगा, राइट। तो ये सब आपके यहाँ पर चीजें मिलने वाली हैं। फिर आपके यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ होगी जिसको आप चेंज यहाँ पर नहीं कर सकते, जो आपने पहले से फिल कर रखे हैं ये वो एज it is के एज it is यहाँ पर रहेंगे, ठीक है। तो गाइस आपको यहाँ पर नीचे क्या करना है, आपको अपना एक Identity proof देना भी यार ये कुछ भी हो सकता है, आपका आधार कार्ड हो सकता है, आपका पासपोर्ट हो सकता है, आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, आपका वोटर आईडी कार्ड हो सकता है। तो आप इनमें से यहाँ पर कोई भी दे सकते हो। आधार कार्ड तो यार ज़्यादा बेटर रहेगा, मोस्ट स्टूडेंट्स यही देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आप आधार कार्ड दो या फिर अगर आप कोई और दूसरा Identity proof देना चाहते हो तो आप वो भी दे सकते हो, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म पे नेम है वही आपका आईडी प्रूफ में भी होना चाहिए, राइट। तो ऐसा मत करना यार जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर दिया और आपने ऐसा Identity proof दे दिया यहाँ पर जो आपका नेम मिसमैच हो रहा हो, तो आपका जो नेम है वो मैच होना चाहिए Identity proof के अंदर, ठीक है, ओके। और साथ में आपकी मार्कशीट्स के अंदर भी, यानी कि नेम आपका बिल्कुल एग्जैक्टली वही होना चाहिए। तो गाइस अभी बात करते हैं हम नेक्स्ट चीज की, जो कि हमारे पास यहाँ पर क्या है, कैटेगरी। तो गाइस यहाँ पर कैटेगरी चेंज करने का ऑप्शन नहीं है, जो आपने पहले से फिल कर रखी थी यहाँ पर ये वो एज it is की एज it is यहाँ पर आई हुई है। आपको यहाँ पर जस्ट क्या करना है कि आपको इसका प्रूफ अब यहाँ पर अटैच करना है। अगर आप S C S T category से हो तो आपने ऑलरेडी वो अटैच किया हुआ होगा, लेकिन अगर आप E W S O B C से हो तो आपको वो अभी अटैच करना है, वो कंपलसरी है, अब आप उससे पीछे नहीं हट सकते हो, ठीक है। आपको वो यहाँ पर अपलोड करना ही होगा, राइट, तभी आप इन कैटेगरी के अंदर कंसिडर किए जाओगे। अगर आप अपलोड नहीं करते हो तो फिर आप उन कैटेगरी के ऊपर क्लेम नहीं कर सकते हो अपनी सीट को, ठीक है। ऐसे गाइस सेम फॉर पीडब्ल्यूडी, अगर आप पीडब्ल्यू कैटेगरी से हो तो आपको तब भी अपना प्रूफ जो है वो अपलोड यहाँ पर करना होगा। तो एड्रेस को गाइस अब आप चेंज कर सकते हो, यहाँ पर ऑप्शन अगर इनकेस किसी को चेंज करना है तो मैंने देखा था कि एडिटेबल था ये, तो आप इसको यहाँ पर अपडेट कर सकते हो अगर आपको एड्रेस अपना अपडेट करना है तो, राइट। इसके बाद अगर हम गाइस आगे की बात करें यहाँ पर गाइस एक ना इंपॉर्टेंट चीज़ है रिजर्वेशन से रिलेटेड कि ना स्टूडेंट्स की डाउट आ रही थी कि क्या जो हमें यहाँ पर फॉर्मेट गिवन है क्या उसी फॉर्मेट का होना चाहिए हमारा क्या Caste Certificate. तो गाइस यहाँ पर सेम नहीं सिमिलर होना चाहिए, वो यहाँ पर लिखा भी गया है। ये गाइस जो चीज़ मैंने उठाई है ना, ये जो पैरा है ये तुम्हारे जो अभी आया ना ब्राउज़र जो आई है उसी के अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है in a format similar to that annexure six, right. तो सिमिलर होना चाहिए, बिल्कुल एज इट इज होने की कोई नीड नहीं है। यानी कि जो वहां पर पॉइंट्स मेंशन किए गए हैं ना वो सेम पॉइंट्स आपके सर्टिफिकेट के अंदर भी होने चाहिए, राइट। जो वहां पर चार पांच पॉइंट नीचे मेंशन किए गए आप उनको रीड कर सकते हो, राइट। जो एनेक्सर दे रखा है उसके अंदर आप जाकर के रीड कर सकते हो। तो सेम पॉइंट्स आपके Caste Certificate के अंदर भी होने चाहिए। अब गाइस आगे की बात करें हम यहाँ पर, और एक चीज का गाइस और ध्यान रखना कि अभी जो आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना है ना वो आपका 1 अप्रैल 2022 के बाद का होना चाहिए और एडमिशन के टाइम पर आपका नया सर्टिफिकेट होना चाहिए मार्च 2023 के बाद का। तो अगर आप एडमिशन प्रोसेस के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हो तो अपना जो सर्टिफिकेट है उसको दोबारा से बनना यहाँ पर दे दो, क्योंकि आपको एक रिसेंट सर्टिफिकेट यहाँ पर चाहिएगा ओबीसी के लिए भी और सेम ईडब्ल्यूएस के लिए भी, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि यार पुराना सर्टिफिकेट चल जाएगा, आपको दोबारा से देना ही पड़ेगा, नहीं तो फिर आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा बाद, ठीक है। तो अपना अप्लाई आप कर सकते हो। अब गाइस इसके बाद जो आपका सर्टिफिकेट है वो कौन से ऑफिस से आपका होना चाहिए, यानी कि कौन कौन सी अथॉरिटीज का वो एप्लीकेबल होगा। तो गाइस यहाँ पर वो सारे नेम लिख रखे हैं, आप इसको यहाँ पर रीड कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगेन ये इन्फॉर्मेशन जो है गाइस वो आपके ब्राउज़र के अंदर थी, तो ये वहीं से मैंने यहाँ पर डाला है, ठीक है। तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो उन पे इनका सिग्नेचर होना चाहिए, ठीक है। तो इनमें से अगर आपका है तो आपका सर्टिफिकेट वैलिड रहेगा, अगर आपका यहाँ पर इनमें से कोई प्रेजेंट नहीं है उनका सिग्नेचर तो फिर वो एप्लीकेबल नहीं रहेगा, इस चीज का ध्यान रखना, ओके। क्योंकि यहाँ पर साफ साफ लिख रखा है other official will not be accepted, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखना। अब इसके बाद गाइस बात आती है Qualifying Degree की, राइट। तो गाइस डिग्री यार जैसे कि हो सकता है कि आप बीएससी कर रहे हो तो आप यहाँ पर लिखोगे अपनी बीएससी, अगर बीएससी ऑनर्स कर रहे हो तो यहाँ पर ब्रैकेट में आप एचएससी इस तरह से लिख सकते हो। लेट से बीएससी ऑनर्स थी तो आप यहाँ पर फिजिक्स लिख सकते हो इस तरह से कि आपका डिसिप्लिन यहाँ पर फिजिक्स है। अगर आपकी नॉर्मल बीएससी थी तो आप यहाँ पर नॉर्मल बीएससी लिख के यहाँ पर फिजिक्स लिख सकते हो। केमिस्ट्री मैथ्स भी लिखना चाहो साथ में तो ऐड कर सकते हो, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि अगर आप फिजिक्स के अंदर एडमिशन ले रहे हो तो केमिस्ट्री मैथ्स लिखने की ऐसा नीड भी नहीं है, लेकिन अगर आप लिखना चाहते हो तो एक्स्ट्रा लिख भी सकते हो, ठीक है। और अगर ऑनर्स है तो, तो फिर लिखो यहाँ पर बीएससी फिजिक्स, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर है। इसके बाद गाइस जो नेक्स्ट चीज है यहाँ पर, अगर आपका रिजल्ट आ चुका है, यानी कि आप लास्ट ईयर थर्ड ईयर में थे, आपका रिजल्ट आ चुका है, तो आप यहाँ पर पास के ऊपर टिक कर लोगे, मतलब कि टिक लगा दोगे। और अगर आप इस साल एग्जाम दे रहे हो, थर्ड ईयर के अभी एग्जाम हुए नहीं है, तो आप यहाँ पर अवेटेड पर क्लिक करोगे, ठीक है। तो ये तो यार सिंपल सी बात है। और गाइस तो आपका ना यहाँ पर जो Qualifying Degree है, यानी कि अगर आप बीएससी कर रहे हो तो बीएससी और बीटेक कर रहे हो तो बीटेक, तो उसका जो रिजल्ट है ना वो आपको यहाँ पर दिखाना पड़ेगा। जो आपकी Qualifying Degree है ना वो आपको दिखानी पड़ेगी 1 सितंबर 2023 से पहले। हालांकि कैसे चेंज ना मतलब डेट जो चेंज हो जाती है, ठीक है, ऐसे ये नहीं है कि आपको इसी टाइम तक दिखाना है, क्योंकि हो सकता है कि किसी यूनिवर्सिटी के एग्जाम अभी लेट हो रहे हो, तो घबराना नहीं है।
थोड़ा बहुत यार आगे आपकी डेट पोस्टपोन हो सकती है, ठीक है। आपको जस्ट क्या कर लेना है, मेल कर लेना है आईआईटीज़ को जिसके अंदर भी आपका एडमिशन होता है, जस्ट उनको मेल कर देना कि हमारे एग्जाम लेट हुए थे, तो घबराने की कोई नीड नहीं है, वो एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है, राइट राइट। लेकिन यहाँ पर अभी फिलहाल के लिए लिखा गया है वन सितंबर, आपको जस्ट एक अंडरटेकिंग देनी होगी और आपका कंसिडर कर लिया जाएगा, कोई घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है। अब इसके आगे की बात करेंगे गाइस, तो जो नेक्स्ट चीज़ है गाइस वो हमारे पास क्या है, यहाँ पर गाइस आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है नेशनलिटी प्रूफ के लिए, जैसे कि पहले बात हुई थी आधार कार्ड वाली, तो आप वो यहाँ पर अपलोड कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद गाइस नेक्स्ट चीज़ जो है वो क्या, आपका Caste Certificate जो पहले हमने डिस्कस कर लिया, आपको यहाँ पर Caste Certificate अपलोड कर लेना है। गाइस ये पीडीएफ फॉर्मेट के आपके होने चाहिए और साइज इनका फोर एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। आधे स्टूडेंट्स को यार ये साइज ही नहीं देखते और लगे रहते हैं कि अपलोड नहीं हो रहा, अपलोड नहीं हो रहा, तो साइज भी देख लिया करो यहाँ। क्योंकि तब फॉर्म फिल कर रहे थे ना तो आधों के डाउट आ रहे थे कि इमेज अपलोड नहीं हो रही है, साइन अपलोड नहीं हो रही। तो गाइस इन ये साइज ना यहाँ पर मेंशन होते हैं कि इन साइज से अगर बड़ी फाइल होती है तो आप अपलोड नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा गया कि आपका फोर एम बी से नीचे का होना चाहिए, ठीक है। आपका आधार कार्ड का भी, मतलब कि जो आपका Identity proof है और साथ में आपके जो सर्टिफिकेट है वो भी, ठीक है, ओके। तो गाइस अभी लास्ट स्लाइड के अंदर हमने कंप्लीट किया है पर्सनल डिटेल्स और अभी हम देखने वाले हैं document upload and academic details के बारे में। तो गाइस सबसे पहले गाइस आपको अपनी क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना है। मार्कशीट नहीं बोला गया गाइस, यहाँ पर सर्टिफिकेट बोला गया। तो अगर आपकी मार्कशीट और सर्टिफिकेट कंबाइंड है तो आप उसको एक साथ डाल सकते हो, लेकिन अगर आपकी अलग अलग है तो आप यहाँ पर अलग से यहाँ पर क्या डालोगे, अपना सर्टिफिकेट डालोगे, ठीक है, अपने बोर्ड के हिसाब से। देखो अलग अलग बोर्ड के हिसाब से अलग अलग चीजें आती हैं, ठीक है। तो अगर आपकी मार्कशीट सर्टिफिकेट अलग अलग है तो यहाँ पर सर्टिफिकेट डालोगे और दोनों चीजें एक साथ कंबाइंड गिवन है तो फिर आप अपने यहाँ पर क्या डालोगे, दोनों को एक साथ करके डाल दोगे, ठीक है। अगेन पीडीएफ में यहाँ पर आपको करना है, है ना। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पर ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट डालनी है, ठीक है। तो गाइस आपको यहाँ पर टेंथ का सर्टिफिकेट और ट्वेल्थ की मार्कशीट को अपलोड करना है, इस चीज का यहाँ पर ध्यान रखना, ठीक है। अब गाइस यहाँ पर ना एक चीज और ध्यान रखना, इन्होंने यहाँ पर एक एक्स्ट्रा पॉइंट मेंशन किया गया है, वो क्या है देखो, for admission to programs that require mathematics in ten plus two, यानी कि ट्वेल्थ क्लास के अंदर जिसके अंदर मैथमेटिक्स की रिक्वायरमेंट थी और हमने अपने बोर्ड्स के टाइम पे मैथमेटिक्स नहीं पढ़ी है ट्वेल्थ क्लास के अंदर, तो हमें यहाँ पर क्या कर सकते हैं, हम हम ओपन स्कूल वाला सर्टिफिकेट भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं कि हमने मैथमेटिक्स वहां से कवर की है, ठीक है। तो उसको भी हम यहाँ पर अटैच कर सकते हैं साथ में, अगर आपकी कंडीशन है कि अगर आपके सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट है कि यार ट्वेल्थ क्लास में मैथमेटिक्स भी होनी चाहिए, तो आप यहाँ पर साथ में वो चीज़ ऐड कर सकते हो एज अ प्रूफ अगर आपके ट्वेल्थ क्लास में मैथमेटिक्स नहीं थी तो। अब बात करते हैं गाइस आगे की। तो गाइस अभी यहाँ पर आपको क्या करना है, फर्स्ट ईयर की मार्कशीट अपलोड करनी है इधर। अगर आपका गाइस सेमेस्टर वाइज सिस्टम था तो आप वहां पर क्या करोगे, first semester plus second semester का एक साथ कंबाइंड पीडीएफ बनाओगे और उसको यहाँ पर आप अपलोड करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर वो चीज लिखी भी गई है, if if certificates are available as per semester, combine the certificate of first and the second semester, right. तो वो यहाँ पर है। ऐसे यहाँ पर आपको सेकंड ईयर की मार्कशीट अपलोड करनी है, ठीक है, और इसके अंदर आप थर्ड और फोर्थ के कंबाइन करोगे। अगर लेट्स से कि आपका फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं आया है इन केस, तो आप उस केस में यहाँ पर थर्ड का अपलोड कर दोगे, फोर्थ का आप स्किप कर सकते हो। आगे उन्होंने पूछ भी रखा कि आपने कौन कौन से सेमेस्टर या फिर ईयर के अपलोड किए और कौन से के नहीं किए, तो आप वहां पर वो मेंशन कर सकते हो बाद में कि अभी हमारे इसका जो रिजल्ट है वो आया नहीं है, ठीक है। तो अगर आपका आ गया तो आप यहाँ पर अपलोड कर दोगे, नहीं आया तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। ऐसे गाइस थर्ड ईयर के लिए यहाँ पर आप अपलोड कर दोगे सेम वे से। अगर आपका गाइस बीएससी का कोर्स है तो आपको यानी कि सेकंड ईयर तक अपलोड करना है, और अगर आपका क्या है बीटेक है तो आपको थर्ड ईयर तक अपलोड करना है अपना रिजल्ट। एंड गाइस ऐसे सेम वे से यहाँ पर फोर्थ ईयर के लिए भी जाएगा। तो ये वाली चीज गाइस बीटेक के लिए रहेगी, या फिर किसी ने यार अगर बीएससी प्लस बीएड का कंबाइंड कोर्स लिया था तो उनके लिए रहेगी, ठीक है। जो बीएससी प्लस बीएड करते हैं तो उनका भी गाइस थोड़ा लंबा टाइम होता है, फोर ईयर का कोर्स होता है, तो वो भी इस वाले को यहाँ पर यूज कर सकते हैं, ठीक है। और अगर किसी का फिफ्थ ईयर वाला केस है तो वो यहाँ पर अपना अपलोड कर सकता है, ठीक है। अब गाइस ऐसे ही यहाँ पर आपको Declaration form upload करना है। Declaration form क्या है उसके ऊपर आएंगे धीरे धीरे। तो ये सारी चीजें गाइस आपको यहाँ पर अपलोड करनी है एक एक करके, ठीक है। तो गाइस अभी बात करते हैं हम लोग आगे की। तो गाइस डिक्लेरेशन की हम बाद में बात करेंगे, अभी हम यहाँ पर जो डिस्कस करने वाले हैं प्रोग्राम चॉइसेस को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद फिर हम डिक्लेरेशन की बात कर रहे होंगे, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले तो यार यहाँ पर इस चीज के ऊपर ध्यान दो कि आप ना अपनी मॉडिफिकेशन कर सकते हो प्रेफरेंस के अंदर 27 अप्रैल तक, ठीक है। 5 PM का गाइस यहाँ पर एंड टाइम दिया गया, इसके बाद आप कोई भी चेंजेस नहीं कर पाओगे, जो आपने सेट कर दिया वो कर दिया, ठीक है। तो प्रेफरेंस को गाइस ध्यान से फिल करना, क्योंकि यार इसके ऊपर काफी कुछ आपका डिपेंड करता है, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पर इसी चीज को वन बाय वन देख रहे होंगे। तो गाइस अभी देखो यहाँ पर क्या सीन है। आपको सबसे पहले तो यार ऐसी विंडो वहां पर दिखाई दे रही है, ठीक है। आप यहाँ पर क्लिक करोगे और आपके सामने यहाँ पर सारी आईटीज आ जाती हैं। यहाँ पर आप क्लिक करोगे उसके सामने फिर उनके कोर्स ऑफर्ड आ जाते हैं, ठीक है। आपको वो सेलेक्ट करने होते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर आईआईटी मद्रास सेलेक्ट किया हुआ और यहाँ पर एमएससी फिजिक्स सेलेक्ट किया हुआ है। तो अब यहाँ पर उसके लास्ट ईयर की यहाँ पर क्या आ चुकी है, कट ऑफ आ चुकी है कैटेगरी वाइज। तो आपको इससे ना आइडिया लग जाएगा कि लास्ट ईयर कैसे हमारे एडमिशन हुए थे, किस रैंक तक वो गए थे, ठीक है। तो आप इनका भी थोड़ा सा आइडिया ले सकते हो अपनी चॉइस फिलिंग के दौरान, क्योंकि यहाँ से आपको एक आइडिया लग जाता है कि कट ऑफ क्या रही है लास्ट ईयर। तो वहां से यार आईआईटी के अच्छे होने और ना होने का भी पता चल जाता है थोड़ा बहुत, ठीक है, कि लास्ट ईयर स्टूडेंट्स ने क्या प्रेफर किया था, आप उनके अकॉर्डिंग भी जा सकते हो। अब एक चीज के ऊपर गाइस यहाँ पर ध्यान देना, अब यार डिपेंड करता है आपके रैंक के ऊपर कि आपको कितनी चॉइसेस फिलिंग करनी चाहिए। जैसे कि यार ये जिस कैंडिडेट का है ना उसकी जो रैंक है वो 150 थी, तो अब उसने सिर्फ ये चार फिलिंग की है और आगे ना भी करे तो चलेगा क्योंकि उसका एडमिशन चार में से हो जाना है, ठीक है। वैसे तो गाइस टॉप टू आईआईटीज के अंदर हो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा यार सेफ साइड के ऊपर रहता है कि चार फिल कर दिया, ठीक है। तो अभी तक उसने चार फिल किया है, आगे का वो नहीं भी फिल करेगा तो चलेगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्या है, ये उसने ऑर्डर फिल किया। अब गाइस ऑर्डर फिल करते टाइम आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना है मैं वो आपको बता देता हूँ। बाकी यार थोड़ी देखो प्रेफरेंस तो यार आपकी है, अपनी खुद की है, ठीक है। मैं जस्ट आपको एक आइडिया दे रहा हूँ और गलतियां क्या नहीं करनी है उनके बारे में बताऊंगा, ठीक है।
तो सबसे पहले तो यार एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि लास्ट ईयर की कट ऑफ कैसे रही थी। हालांकि ये चीज़ मैंने पहले भी डिस्कस किया है, 2022 की भी डिस्कस किया मैंने, 2021 की भी डिस्कस किया कट ऑफ पहले एक सेशन के अंदर। अगर आपने वो सेशन नहीं देखा है तो यार यहाँ पर एक लिंक आ जाएगा, ठीक है, आई बटन में आप उसको जाकर के देख सकते हो। वहाँ पे मैंने प्रेफरेंस के बारे में बताया था कि आपको कैसे सेट करनी होती है, ठीक है। आपको प्रोफेसर्स को भी देखना होता है कि यार उस आईआईटी के अंदर क्या क्या रिसर्च वर्क चला हुआ है, ठीक है, वो आपको प्रोफेसर की प्रोफाइल में जाके पता चलेगा। तो अगर आप उतना डिटेल में देखना चाह रहे हो तो गाइस आप इस वीडियो के अंदर जाओ और वहां पर आपको 20 से 25 मिनट का डिस्कशन इसी चीज़ के ऊपर मिलने वाला है कि आपको प्रोफेसर्स की प्रोफाइल कैसे देखनी कि किस आईआईटी के अंदर क्या क्या वर्क हो रहा है, ठीक है। तो वहां पर आपको काफी ज्यादा आइडिया मिलेगा। लेकिन एक रफ आइडिया मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ कि आपका ऑर्डर क्या होना चाहिए। बाकी अगर आपको अपने अकॉर्डिंग देखना है यार मेरे को ये टॉपिक में ज्यादा इंटरेस्ट है, राइट, तो आप इस वीडियो पे जाओ और वहां पर डिटेल में देख लो, ठीक है। अभी बात करते हैं यहाँ की। तो गाइस देखो जो लास्ट ईयर की कट ऑफ रही थी उसमें आईआईटी बॉम्बे आपका जनरल के लिए 45 पे ऊपर क्लोज हुआ था। ये वाली गाइस फोर्थ कट ऑफ के अकॉर्डिंग है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद कानपुर आपका 117 के ऊपर हुआ था, आईआईटी दिल्ली आपका 115, मद्रास 173, रुड़की 234, फिर आपका यहाँ पर गुवाहाटी हुआ था 318, आपका हैदराबाद जो हुआ था 405। तो गाइस ऐसे यहाँ पर हर एक आईआईटी का, I hope कि आपको ये नंबर्स दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। अब गाइस देखो यहाँ पर ना बच्चों का क्वेश्चन आता है कि हमारी रैंक 700 है, क्या मेरे को फॉर्म फिल करना चाहिए अगर मैं जनरल रैंक से हूँ? तो गाइस अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आपका जो आईआईटी भिलाई है लास्ट ईयर आपका सेवन एट सेवन तक गया है, तो आपको फॉर्म फिल करना चाहिए अगर आपकी 800 रैंक आई है। एंड इवन अगर आपकी 850 रैंक भी आई है, मैं तो कहूँगा तब भी फिल कर लो, क्योंकि यार देखो पता नहीं कि ऊपर वाले स्टूडेंट्स क्या कर रहे हैं, ठीक है, क्या पता वो कहीं और निकल जाएं, टी एफ आर जेस्ट के थ्रू कहीं और निकल जाएं, आइजर्स में निकल जाएं, राइट। तो आपको नहीं पता यार ऊपर वाले कितने स्टूडेंट्स यहाँ पर निकलने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आपकी रैंक 850 तक है जनरल कैटेगरी से और आप एमएससी फिजिक्स करना चाह रहे हो तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप फॉर्म को फिल करो, ठीक है। ऐसे अगर आप ओबीसी से हो तो आपको यहाँ पर फिल जो है वो आपको 1200 रैंक तक करना चाहिए, 1200 या फिर 1300 रैंक भी इवन तब भी आप फिल कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद गाइस अगर आपकी एससी कैटेगरी है तो उस केस में आपकी यहाँ पर 2500 तक जा रखी है, 2524, ठीक है। ऐसे अगर आप एसटी कैटेगरी से हो तो यहाँ पर आपकी 6135 तक जा रखी है कट ऑफ, ठीक है। तो अगर आप इन कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर देख लो क्या आप इससे अंडर आ रहे हो कि नहीं आ रहे हो, तो आप यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकते हो, आपको एडमिशन मिलने के चांसेस हैं। और ईडब्ल्यूएस का गाइस मैं बोलना भूल गया हूँ, ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर 1066 दे रखी है, तो अगर आपकी 1100 1200 तक रैंक है तो आपको ईडब्ल्यूएस के लिए भी फिल करना चाहिए, ठीक है। और कैसे मैंने यहाँ पर ये एमएससी का बताया है, ठीक है। लास्ट में यहाँ पर आईआईटी जम्मू भी है नीचे, राइट। यहाँ पर गाइस क्या सीन है ना, इधर सिक्स सेमेस्टर की है आपकी, ठीक है, आपकी यहाँ पर एमएस है और ये क्या है सिक्स ईयर सिक्स सेमेस्टर्स की है, यानी कि आपके यहाँ पर थ्री ईयर का कोर्स है। ऊपर वाले गाइस जो ये है यहाँ पर सारे के सारे, ये क्या है हमारे फोर्थ सेमेस्टर के जो एमएससी प्रोग्राम होता है टू ईयर का, ये सारे के सारे वो है। लेकिन ये नीचे आईआईटी जम्मू का क्या है, थ्री ईयर का है, ठीक है। तो गाइस आपकी जो एमएससी की प्रेफरेंस ऑर्डर होनी चाहिए, आप अगर ये वाली फॉलो करोगे तो वो काफ़ी सही है। बाकी अगर आपको इंडिविजुअल देखना है कि यार लेट्स से कि आपका ना इन तीनों में चांस हो सकता है कि आपका इन तीनों में हो जाए और आप कंफ्यूज हो गया यार किसके अंदर मैं एडमिशन लूँ, तो आप क्या करोगे, इन तीनों की फैकल्टीज जाकर के देखो, राइट, यानी कि प्रोफेसर जाकर के देखो कि वो किस डोमेन में रिसर्च कर रहे हैं। जिस टॉपिक में आपको इंटरेस्ट आता है आप उस आईआईटी को फिर अपनी प्रेफरेंस चूज कर सकते हो, ठीक है। यार स्टूडेंट का ना ज़्यादातर दिक्कत ये रहती है कि यार गुवाहाटी चूज करूँ, हैदराबाद चूज करूँ, बीएचयू, गांधीनगर, ठीक है। तो गाइस अगर आपकी ऐसे कंफ्यूजन है कि दो में आप कंफ्यूज हो तो आप वहाँ की फैकल्टीज देखो, ठीक है, कि फैकल्टीज किस किस डोमेन में वर्क कर रही हैं, और वो मैंने आपको बताया है, आप उस वीडियो को जाकर के देखो पिछले वाली को, वहां पर आपको एक एक चीज क्लियर हो जाएगी किस तरह से आपको प्रो, प्रोफाइल देखनी है प्रोफेसर्स की, ओके। तो वहां पर आपको सारा का सारा आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो गाइस ये तो था यहाँ पर प्रेफरेंस ऑर्डर के बारे में। आई होप कि यहाँ पर सब कुछ चीज क्लियर होगी। ये आप यहाँ पर प्रेफरेंस ऑर्डर फॉलो कर सकते हो, और जो एक कंफ्यूजन रहती है दो या फिर तीन के अंदर कि ये लूं कि ये लूं, ठीक है, तो वो जाकर के प्रोफेसर्स की प्रोफाइल आपको देखने की थोड़ा एफर्ट डालना पड़ेगा अपनी नीड के अकॉर्डिंग, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर हर एक स्टूडेंट की यार मैं पर्सनलाइज नहीं कर सकता हूँ, तो अपने नीड के अकॉर्डिंगली आप वहाँ पर जाकर के देखो कि मेरे हिसाब से कौन सी आईआईटी ज़्यादा बेटर रहेगी, ठीक है, ओके। अब यार डिसीजन ले रहे हो, डिसीजन तो आपका होना चाहिए ना, थोड़ी तो मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। और गाइस यहाँ पर अगर आप आईआईटी बॉम्बे ऊपर टॉप में हो तो गाइस देखो यहाँ पर कानपुर बॉम्बे में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की यार यही क्वेरी आती रहती है, बॉम्बे या कानपुर, ठीक है, फिर दिल्ली या फिर मद्रास, ठीक है। तो गाइस देखो अगर आप आईआईटी बॉम्बे और कानपुर में देखोगे तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, आपकी मर्जी कि आपको किसके अंदर जाना है, ठीक है। बाकी अगर कानपुर की बात करें यार तो थ्योरेटिकल साइड में थोड़ा सा अच्छा आपके लिए रहेगा अगर आप थ्योरेटिकल फिजिक्स का कंटिन्यू करना चाह रहे हो, ठीक है, तो उसके लिए कानपुर ज़्यादा बेटर आपके लिए रह सकता है, ठीक है। और आईआईटी दिल्ली गाइस आप प्रेफर कर सकते हो, इवन चॉइस टू के ऊपर भी कर सकते हो आईआईटी दिल्ली को, पहले पे बॉम्बे दूसरे के ऊपर दिल्ली। अगर आपको थोड़ा सा ये कि टीचिंग के ऊपर वो चाहिए ना, क्योंकि दिल्ली के अंदर यार देखो क्या है, वहाँ पर कोचिंग हब भी है, तो कुछ को यार ये रहता है कि हमें ना टीचिंग करनी है साइड बाय साइड, ठीक है। तो अगर आप थोड़ा सा टाइम अपना निकाल सकते हो, आप करना चाह रहे हो, ठीक है, तो आप वो चीज़ भी यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हो अगर आपका मन है तो, ठीक है। क्योंकि यार देखो जो ये मतलब बड़ी सिटीज़ होती है ना, तो आपको थोड़ा सा एक्सप्लोर दे जाती हैं बाहर का भी, ठीक है। तो अगर आप वो केस लेना चाह रहे हो तो आप वो भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। बॉम्बे के अंदर भी गाइस आपको ये चीज़ नहीं मिलेगी वैसे, तो आपको दिल्ली में मिल सकती है, लेकिन यार दिल्ली के अंदर यार और भी दूसरी कमी है फिर, ठीक है। दिल्ली के अंदर यार आपकी हॉस्टल की इशू आ सकती है, एक तो हॉस्टल की फीस ज़्यादा है दिल्ली के अंदर, और दूसरी चीज़ ये भी है कि सबको हॉस्टल में भी ना भी मिल रहा हो, क्योंकि यार वहाँ पर हॉस्टल की थोड़ी सी कमी है दिल्ली के अंदर, राइट। लेकिन अगर आप बॉम्बे की बात करोगे तो यार ऐसी कमी आपको नहीं होने वाली है, आपको फॉर श्योर वहाँ पर मिलेगा, और जो आपका प्राइस है वो भी ज़्यादा नहीं है, मतलब कि जो हॉस्टल के जो चार्जेस हैं वो भी ज़्यादा नहीं है आईआईटी बॉम्बे, ठीक है, राइट। तो आप आईआईटी बॉम्बे को प्रेफर कर सकते हो, वन के ऊपर सब कुछ बेस्ट है यार, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, राइट, ओके। और ऐसे यार नीचे की भी यार यहाँ पर भी सेम चीज़ एप्लीकेबल होगी। अगर आपको दो तीन में कंफ्यूजन है तो जाकर के यार प्रोफेसर्स की लिस्ट देखो कि कौन किसके अंदर वर्क कर रहा है, ठीक है, मेरा इंटरेस्ट किसमें, अपने अकॉर्डिंगली देखो, ठीक है। तो ये था प्रेफरेंस के बारे में। अब गैस यहाँ पर एक गलती होने के चांस है, अब और उसी को मैं यहाँ पर पॉइंट आउट करूंगा अच्छे से, क्योंकि ना मैक्सिमम स्टूडेंट ये गलतियां कर सकते हैं, तो उस गलतियों से बचना है।
गाइस ये तो था सिर्फ एमएससी। अब आधे बच्चे क्या करते हैं, इनके बीच में दूसरे टाइप के यहाँ पर कोर्सेज को बीच में डालेंगे, ठीक है। दूसरे कोर्सेज कौन से यार, जैसे कि यार आपकी डुअल डिग्री होगी, ज्वाइंट एमएससी पीएचडी होगी, एमएससी अप्लाइड जियोफिजिक्स होगी, राइट, इनको भी बीच में डालेंगे। तो गाइस देखो इनको ना तभी डालना अगर आप इसको करना चाह रहे हो, ठीक है, ये नहीं कि यार बस डाल दिया बीच में, क्योंकि यार आपके साथ सिनेरियो ऐसा भी यहाँ पर हो सकता है। लेट्स से एक बार ना दिल्ली की कट ऑफ उठाते हैं, दिल्ली की कट ऑफ यहाँ पर आपकी कितनी है, आप जनरल रैंक से हो लेट्स से, और यहाँ पर दिल्ली की कट ऑफ कितनी है, 155 है, ठीक है। और आपकी यहाँ पर जो जियो फिजिक्स की कट ऑफ है इधर कितनी है, वो 392 है, है ना। तो लेट्स से गाइस आपने क्या किया, आपने क्या किया, आपने लिया था पहले में आईआईटीबी, दूसरे में लिया आपने आईआईटी कानपुर, ठीक है, तीसरे नंबर पे लिया आपने आईआईटी दिल्ली, और चौथे पे डाल दिया आपने क्या, IIT Bombay, और इसके अंदर आपने डाल दिया अप्लाइड जियोफिजिक्स। अब आपने लेट से ये प्रेफरेंस ऑर्डर आपने अपना फिल कर दिया है, ठीक है। अब नीचे का मैटर नहीं करता कि नीचे क्या है, आपकी रैंक कितनी है, लेट से आपकी रैंक है 160, ठीक है, 2022 में आपकी रैंक है लेट से 160, और आपने प्रेफरेंस ऑर्डर डाला है ये। तो गाइस नीचे वाले तो फर्क नहीं पड़ता, आपको तो डायरेक्टली इसके अंदर एडमिशन मिल गया, जो आपकी फोर्थ प्रेफरेंस थी इसके अंदर आपको एडमिशन मिल गया, ठीक है। तो अब आपको इसी के अंदर जाना पड़ेगा इस कट ऑफ के अकॉर्डिंग, क्योंकि देखो आपने आईआईटी दिल्ली की मैच नहीं की, क्योंकि यहाँ पर जनरल के लिए क्या थी 155 थी, और आपकी कितनी आई है 160 आई है, है ना। तो अब आपको आईआईटी दिल्ली तो नहीं मिलेगा, कानपुर नहीं मिलेगा, बॉम्बे नहीं मिलेगा, क्योंकि उनकी और ऊपर है, राइट। और आपकी ये वाली क्लियर हो चुकी है, तो नीचे वाले भी अब आपके लिए कैंसिल हो चुके हैं, क्योंकि यार जो आप प्रेफरेंस में जा रहे हो ना, जो आपकी सबसे ऊपर होगी ना, जिसकी आपने क्राइटेरिया मैच किया, आपको उसी के अंदर एडमिशन लेना पड़ेगा, ये नहीं कि आप नीचे वाले में एडमिशन ले सकते हो। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। तो अगर आपका यहाँ पर आया है तो आपको इसी के अंदर लेना पड़ेगा और इससे ऊपर आप जा नहीं सकते हो, ठीक है। तो अगर आप जियो फिजिक्स को लेकर के सच में सीरियस हो तब भी फिल करना, अगर नहीं करनी है तो बीच में मत डालना, नहीं तो फंस के रह जाओगे, ठीक है। ना तो एमएससी के अंदर होगा और जियो फिजिक्स के अंदर तुम लेना नहीं चाह रहे हो, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, अगर आपका इसमें इंटरेस्ट है तभी जाना, नहीं इंटरेस्ट है तो मत फिल करो, ठीक है, या फिर नीचे की तरफ फिल कर दो, ठीक है, अगर वो मन है तो, तो फिल करना ही है तो ज़बरदस्ती, ठीक है। वैसे नीड नहीं है फिल करने की अगर मन नहीं है तो, ठीक है। तो I hope कि ये वाली जो चीज़ है यहाँ पर वो सबको समझ में आ गई होगी, राइट। क्योंकि यार इसमें देखो गलतियाँ होती हैं स्टूडेंट से, ठीक है। तो अपने प्रेफरेंस ऑर्डर को बड़े ध्यान से फिल करना है ताकि आपका एडमिशन आपके लिए बेस्ट हो रहा हो, जो आप चाह रहे हो, ठीक है। ऐसी गलती करोगे तो बेफालतू में एडमिशन रह जाएगा और कुछ नहीं, ठीक है, ओके। अब गाइस देखो आगे की बात करते हैं। अब गाइस यहाँ पर एक चीज़ के ऊपर और मैं ध्यान डालना चाहूंगा, जैसे कि यार जो आपका कोर्स है ये ज्वाइंट एमएससी पीएचडी वाला खड़गपुर, ठीक है, इसके अंदर गाइस जो आपकी क्लोजिंग रैंक है वो कितनी है, 265 है। फिर आपके पास यहाँ पर एक ज्वाइंट एमएससी पीएचडी का है खड़गपुर जियो फिजिक्स में, है ना। इसके बाद फिर एक ज्वाइंट एमएससी पीएचडी का है भुवनेश्वर में, राइट। तो यहाँ पर आपको तीन जगह पर क्या मिल रहा है, और ये चौथी यहाँ पर भी एक मेडिकल फिजिक्स में।
तो ये चार जगह पर क्या मिल रहा है आपको, जॉइंट एमएससी पीएचडी मिल रहा है, ठीक है। तो वैसे कोई जॉइंट एमएससी पीएचडी के बारे में खास बात है जो कि आपको इन्फॉर्मेशन ब्राउज़र में भी मिल जाएगी। देखो वो क्या है कि आप जॉइंट एमएससी पीएचडी कोर्स के अंदर क्या कर सकते हो। देखो, candidates can either graduate with MSc degree after fourth semester और join PhD program if they have secured minimum CGPA of eight। तो यानी कि गाइस आप ना, आपके पास चॉइस रहेगी कि आप फोर्थ सेमेस्टर के बाद लीव भी कर सकते हो अपनी डिग्री को, ठीक है। अगर आप किसमें जा रहे हो, जॉइंट एमएससी पीएचडी के अंदर जा रहे हो, तो आप बीच में लीव भी कर सकते हो with MSc degree after the fourth semester, right. और अगर आपके पास एट सीजीपीए से ऊपर है तो आप थर्ड सेमेस्टर के बाद क्या कर सकते हो, पीएचडी के अंदर भी अपना एनरोलमेंट करा सकते हो, लेकिन आपको बताना पड़ेगा यहाँ पर कि मैं पीएचडी कंटिन्यू करने वाला हूँ, ठीक है। तो आपके पास ऑप्शन है आफ्टर योर एमएससी, मतलब आपको थर्ड सेमेस्टर के बाद बताना पड़ेगा कि आप पीएचडी करोगे कि नहीं करोगे, और पीएचडी भी तभी कर पाओगे अगर आपने अपने सीजीपी जो है वो एट से ऊपर बना करके रखी है तो, ठीक है। तो आप इनको भी प्रेफर कर सकते हो अगर आपको नॉर्मल जस्ट एमएससी करनी है तो। अगर आपको सिर्फ नॉर्मल एमएससी करनी है तो आप खड़गपुर को भी रेफर कर सकते हो, दो साल के बाद आप यहाँ से लीव हो सकते हो। भुवनेश्वर को भी आप प्रेफर कर सकते हो, दो साल के बाद लीव कर सकते हो यहाँ पर विद एमएससी डिग्री, ठीक है। अब एक चीज और, कानपुर की बात करें, कानपुर में क्या आपकी एमएससी पीएचडी डुअल डिग्री है। अब गाइस ये जो छोड़ने वाला ऑप्शन है ना, आपको सिर्फ जॉइंट एमएससी पीएचडी के अंदर मिलता है, डुअल डिग्री के अंदर नहीं मिलता है। डुअल डिग्री के अंदर गाइस आपको यहाँ पर कंप्लीट करनी पड़ेगी, ठीक है। डुअल डिग्री के अंदर गाइस ऐसी कोई भी कंडीशन नहीं लिखी है जैसे ऊपर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपको दोनों की दोनों डिग्री एक साथ ही मिलेंगी, आपको पूरा कंप्लीट करना ही पड़ेगा एमएससी प्लस पीएचडी, ठीक है। तो ये फर्क है आपका यहाँ पर जॉइंट एमएससी पीएचडी और एमएससी पीएचडी डुअल डिग्री के अंदर। आई होप कि यहाँ पर डिफरेंस क्लियर होगा सभी को, क्योंकि इसके अंदर काफियों को डाउट रहता है। तो अगर आप कानपुर के अंदर जा रहे हो तो आपका एमएससी प्लस पीएचडी दोनों ही होगा। और अगर आप खड़गपुर के अंदर जा रहे हो, भुवनेश्वर के अंदर जा रहे हो, या फिर आप यहाँ पर खड़गपुर जियो फिजिक्स के अंदर जा रहे हो, या फिर मेडिकल फिजिक्स के अंदर जा रहे हो, तो आप यहाँ पर दो साल के बाद भी लीव कर सकते हो, ठीक है, विद एमएससी डिग्री, ठीक है। तो गाइज ये सारे के सारे यहाँ पर आपके लिए रहेंगे। इसके अलावा गाइज यहाँ पर कुछ कोर्सेज और भी हैं, जैसे कि एस्ट्रोनॉमी। अगेन गाइस अगर आपका एस्ट्रोनॉमी के अंदर इंटरेस्ट है तब भी आप इसको ऊपर फिल करना, नहीं तो अभी जैसे मैंने जियो फिजिक्स वाला केस बताया था ना, वही आपके साथ हो सकता है, ठीक है। अगर आपका सच में इंटरेस्ट है कि आपको एस्ट्रोनॉमी के अंदर जाना है तब भी आप इनको डालना, नहीं तो आप इनको लीव कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि अगर वही है ना कि यार अगर इंटरेस्ट का नहीं मिल रहा तो क्या फायदा है मिलने का, ठीक है। तो अगर इंटरेस्ट है तभी जाना, राइट, अगर नहीं है तो रहने देना फिल करना, राइट। फिर गाइस ऐसे आपके लिए यहाँ पर एक एनर्जी का भी कोर्स है, एमएससी पीएचडी डुअल डिग्री, तो यहाँ पर भी डुअल डिग्री है, तो दोनों एक ही साथ मिल रही होंगी, है ना। और फिर ऐसे गाइस आपके पास यहाँ पर फिजिक्स एंड मटेरियल इंजीनियरिंग भी है, एमएससी एमटेक डुअल डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर भी गाइस आपको यहाँ पर दो डिग्री एक साथ मिल रही होंगी, एमएससी और एमटेक की, ठीक है। तो ये गाइस आपके पास यहाँ पर सारे के सारे ऑप्शंस हैं एमएससी फिजिक्स के अलावा भी, तो आप इन कोर्सेज को भी कंसिडर कर सकते हो अपने नीड के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर आप जाना चाह रहे हो तो आप इनको भी फिल कर सकते हो, नहीं जाना चाह रहे हो तो इनको रहने देना, ठीक है। अब इसके आगे की बात करते हैं गाइस हम लोग। तो गाइस आई होप कि जो प्रेफरेंस ऑर्डर है यहाँ पर सभी को क्लियर होगा, कोई डाउट यहाँ पर नहीं होगा। एंड गाइस जो अभी स्टूडेंट एमएससी करने वाले हैं आईटीएस में जाकर के जैम आपने निकाल लिया है, तो गाइस मैं आपको एक सजेशन और भी देना चाहूंगा यहाँ पर कि आप ना अपना जो दिसंबर वाला नेट का एग्जाम है ना उसको क्रैक कर लेना, ताकि आप अपने सेकंड ईयर के अंदर जो भी आपका टारगेट है, लेट से आपको फॉरेन में अप्लाई करना है पीएचडी के लिए, तो उसके लिए आपके पास सफिशिएंट टाइम हो, ठीक है। तो आप अपनी अभी नेट की प्रिपरेशन भी स्टार्ट कर सकते हो ताकि आपके पास सेकंड ईयर जो है वो फ्री रहे बाकी सब चीज़ों के लिए। अगर आपको प्लेसमेंट के ऊपर फोकस करना है आप प्लेसमेंट के ऊपर फोकस कर पाओ, अगर आपको फॉरेन यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना है तो आप फॉरेन यूनिवर्सिटी में भी अप्लाई कर पाओ। जैसे को अगर वहाँ पर नेट गेट एग्जाम नहीं निकलेंगे तो मे बी आप अच्छे से वहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाओगे। अप्लाई करने का ये नहीं होता कि एक दो यूनिवर्सिटी के फॉर्म भर दिए, ऐसे नहीं होती हैं चीज़ें, ठीक है। आपको वहाँ पर बार बार मेल करने पड़ते हैं डिफरेंट डिफरेंट प्रोफेसर्स को, और वो काफ़ी लंबा प्रोसेस होता है, टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाता है। ये नहीं कि आपने तीन जगह पर मेल किया तो वहाँ पर तीनों जगह से रिस्पॉन्स आ जाएगा, ऐसा नहीं होता। अगर आप बीस जगह पर अप्लाई करते हो तो उनमें से दो या फिर तीन का रिप्लाई आता है, ठीक है। तो एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है, आपको अपना सीवी बनाना पड़ता है, रेज्यूमे बनाना पड़ता है, ठीक है, उनको बार बार मॉडिफाई करना पड़ता है, मेल भेजनी पड़ती है, आपको डिपार्टमेंट देखने पड़ते हैं पूरे वर्ल्ड में कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज अच्छी है, तो काफ़ी टाइम टेकिंग प्रोसेस है। अगर आप नेट गेट नहीं निकालोगे तो मे बी आपको थोड़ी सी दिक्कत बाद में हो रही हो, मतलब टाइम मैनेज करने में, राइट। तो सजेशन ये रहेगा कि दिसंबर में अपना नेट निकाल लो, फरवरी में अपना गेट निकाल लो। और गाइस इस चीज़ के लिए prepkit प्लेटफॉर्म पर नेट का कोर्स भी आ रहा है जो कि यार स्टार्ट हो रहा है आपका 25 अप्रैल से। इसकी यार डेडिकेटेड वीडियो 20 अप्रैल को इस यूट्यूब चैनल के ऊपर लॉन्च भी हो जाएगी, आप तब तक भी वेट कर सकते हो पूरा डिटेल में देखने के लिए। और अगर आप अभी एनरोल करना चाह रहे हो तो यार डिस्क्रिप्शन में आपको कोर्सेज के लिंक मिल जाएंगे, आप वहां जाकर के उनको एनरोल कर सकते हो। तो गाइस सो इस कोर्स के अंदर क्या क्या चीजें आपको रहेंगी अगर मैं इन शॉर्ट में बताऊं थोड़ा सा, तो ये स्ट्रक्चर कोर्स आपको यहाँ पर मिलने वाला है, कंप्लीटली रिकॉर्डेड कोर्स रहेगा ये, राइट। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको असाइनमेंट्स मिलेंगे, रेगुलर टेस्ट मिलेंगे, टेस्ट सीरीज आपको इसके अंदर मिल रही होगी पूरी। साथ में गाइस यहाँ पर जो की फीचर्स हैं कि आप किसी भी टाइम देख सकते हो, कभी भी देख सकते हो। गाइस देखो एमएससी का जो शेड्यूल होता है वो हेक्टिक होता है और ना यार आपका टाइम टेबल कोई फिक्स होता है, ठीक है। कहीं पर यार आपकी मॉर्निंग में क्लासेस होती हैं, कहीं पर आपकी इवनिंग में क्लासेस होती हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग अगर आप मॉर्निंग में फ्री हो आप मॉर्निंग में क्लासेस देख सकते हो, इवनिंग में फ्री हो आप इवनिंग में देख सकते हो, लेट इवनिंग में देखना चाहो, नाइट में देखना चाहो तो आप नाइट में देख सकते हो। तो आपके लिए यार पूरी फ्लेक्सिबिलिटी यहाँ पर रहने वाली है, आप जिस भी टाइम देखना चाहो आप देख सकते हो। पूरा स्ट्रक्चर में आपको यहाँ पर कोर्स मिलेगा, राइट। आप किसी भी टाइम यहाँ पर कोर्स को एक्सेस कर सकते हो। एंट्रेंस ओरिएंटेड गाइस यहाँ पर कंटेंट आपको मिलने वाला है। जो रेलेवेंट डेरिवेशंस रहेंगी वो तो यार हम डिस्कस करेंगे, कंसेप्ट डिस्कस करेंगे, फिर हम यहाँ पर प्रॉब्लम्स प्रैक्टिस कर रहे होंगे जो कि आपके एग्जाम्स के अंदर आ रही आई हुई हैं, एंड सिमिलर टाइप की और भी प्रॉब्लम्स हम यहाँ पर प्रैक्टिस कर रहे होंगे जो कि स्टैंडर्ड बुक्स के अंदर गिवन होती है, राइट। इसके बाद गाइस आप अपने पेस के अकॉर्डिंग पढ़ सकते होंगे। ऐसे देखो लाइव में ये रहता है कि आपको स्पीड मैच करनी है, ठीक है। रिकॉर्डेड में अगर आप थोड़ा फास्ट देखना चाहो आप फास्ट देख सकते हो, आप थोड़ा स्लो डाउन होकर देखना चाहो यानी कि आप क्वेश्चन ज़्यादा प्रैक्टिस करना चाहते हो, बुक को रेफर करना चाहते हो, तो आप थोड़ा अपने स्लो पेस पे भी मेंटेन कर सकते हो। तो आप अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पर पढ़ सकते हो जिस भी टाइप से आप पढ़ना चाहो। अब गाइस यहाँ पर दोनों टाइप के बैचेस हैं यार। अगर आप सिर्फ 2024 वाले को टारगेट करना चाह रहे हो कि आपने अब जैम क्रैक कर लिया, आपको विश्वास है कि यार हम कर लेंगे, तो आप 2024 वाले बैच के साथ जा सकते हो, राइट। इसकी जो प्राइस है गाइस वो आपकी 7599 है एंड फिलहाल अभी ऑफर में 10% ऑफ है, तो आपको यहाँ पर 6839 के अंदर मिल रही होगी। इसकी जो वैलिडिटी है वो GATE 2024 तक रहने वाली है, यानी कि फरवरी 2024 तक रहेगी। ऐसे गाइस अगर आप 2025 वाला बैच लेते हो तो इसकी जो प्राइस है वो अभी फिलहाल 10% ऑफ के साथ वो आपके लिए रहेगी यहाँ पर 11,699 और इसकी वैलिडिटी जो है गाइस वो फरवरी 2025 तक रहेगी, यानी कि आप GATE 2025 तक देख सकते हो। CSIR NET और GATE गाइस दोनों के यहाँ पर सिलेबस आपके कवर हो रहे होंगे एक साथ कंबाइंडली, क्योंकि यार देखो इन दोनों एग्जाम्स में जस्ट लेवल का फर्क है, सिलेबस सारा का सारा सेम है। CSIR NET थोड़ा सा हार्ड साइड के ऊपर होता है, GATE जो थोड़ा सा ईजी साइड के ऊपर होता है। सिलेबस बिल्कुल एज इट इज का एज इट इज सारा सेम, हल्का फुल्का फर्क होता है यार 3-4% का, उससे यार मैटर नहीं करता है, ठीक है। ऑलमोस्ट हमारा यहाँ पर ये कह सकते हो तुम सेम सिलेबस है, ठीक है। तो यहाँ पर सब कुछ सेम ही जा रहा होगा, बस लेवल का फर्क है। आपको जस्ट कोड यूज करना है फिजिक्स 10 और आपको वहाँ पर 10% ऑफ मिल रहा होगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे, आप वहाँ से कोर्स के अंदर एनरोल कर सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हो। 25 अप्रैल से बैच स्टार्ट हो गए, आपको पूरा शेड्यूल दे दिया जाएगा कि आप इस टाइम के ऊपर ये कवर करो, ऐसे आप टेस्ट के लिए प्रिपेयर करो, राइट। पूरा एक स्ट्रक्चर वे में आपके लिए यहाँ पर ये रहने वाला है, ठीक है। अब गाइस हम बात करते हैं आगे की, जो कि क्या है Declaration form, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट चीज है एंड काफी सारे स्टूडेंट्स को इसके अंदर दिक्कत भी आ रही थी Declaration form को कैसे फिल करना है, ओके। तो गाइस अभी हम यहाँ पर इसी के बारे में बात करेंगे कि क्या है डिक्लेरेशन। तो ऐसा को सबसे पहले तो यार यहाँ पर आपको नेम डालना है, अपनी एनरोलमेंट आईडी डालनी है, ठीक है, दो काम कर लिए। अब इसके बाद क्या है, यहाँ पर हमें यहाँ पर कोर्स डालने हैं जो कि हमारे क्या कर रहे हो, हमारी एलिजिबिलिटी को शो कर रहे हो कि यार हाँ हमारी एलिजिबिलिटी है। तो आप यहाँ पर क्या करोगे, अपने सब्जेक्ट का नाम लेट्स से मैकेनिक्स, आप यार देखो इसका प्रिंट आउट निकाल के हैंड रिटर्न भी कर सकते हो यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर ऐसा मेंशन नहीं किया गया। और अगर आप यहाँ पर इसी के अंदर टाइप करना चाहते हो तो टाइप भी कर सकते हो, क्योंकि आपको ये वर्ड फॉर्मेट में दिया गया, आप इसके अंदर चेंजेस कर सकते हो। और यहाँ पर बोला भी क्या है, modify the semester year as per your qualifying degree, यानी कि यहाँ पर अगर आपका सेमेस्टर है तो आप ईयर को यहाँ पर कट कर सकते हो, और अगर आपके ईयर वाइज है तो आप यहाँ पर सेमेस्टर को कट कर सकते हो। मतलब कि यहाँ से कंप्यूटर के अंदर तब टाइप करोगे इसको डिलीट कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। तो आप इस टेबल को यहाँ पर मॉडिफाई कर सकते हो अपनी नीड के अकॉर्डिंग, जिस तरह से भी है। तो पहले आपको यहाँ पर मैकेनिक्स लिखना है, साथ में आपको यहाँ पर अपना कोड मेंशन करना है, जो भी आपका सब्जेक्ट का कोड है। अब ये कोड कौन सा है भाई, अपनी यार अपनी बीएससी की डिग्री देखना आप लोग, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर शो कर रहा हूँ, देखो लेट्स से यार ये हमारे पास बीएससी की मार्कशीट है इस तरह से, ठीक है। अपने पास यहाँ पर क्या है, पेपर कोड है, साथ में पेपर नेम है, राइट। यहाँ पर सेमेस्टर का नंबरिंग लिखी हुई है कि फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर यही सब्जेक्ट है, सेकंड सेमेस्टर के अंदर यही सब्जेक्ट है। तो अभी जैसे मैकेनिक्स है ये वाला, ये सब्जेक्ट मैंने लिखा, ये क्या मेरा फिजिक्स का सब्जेक्ट है जो शो कर रहा है कि हाँ भाई मैं एलिजिबल हो रहा हूँ, ठीक है। मतलब ये तो एक है, ऐसे मेरे को चार पांच सब्जेक्ट लिखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक लिखा है, ये मैकेनिक्स है, तो इसका कोड क्या है, ये वाला। तो इस कोड को मैं क्या करूंगा, यहाँ पर ब्रैकेट में लिखूंगा इसके यहाँ पर इधर, ठीक है। फिर एक और सब्जेक्ट है मेरे पास, जैसे कि कौन सा सब्जेक्ट है मेरे पास यहाँ पर, फिजिक्स का और कोई सब्जेक्ट है यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर। फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर गाइस हमारा मैथ और कोई सब्जेक्ट नहीं है हमारा सच में। तो गाइस लेट्स से अब सेकंड सेमेस्टर के ऊपर आते हैं। सेकंड सेमेस्टर में क्या है, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म का कोड ये रहा। तो सेकंड सेमेस्टर के अंदर मैं जाऊंगा यहाँ पर, ठीक है, सेकंड सेमेस्टर के अंदर मैं यहाँ पर जाऊंगा और यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म, ठीक है। मतलब यहाँ पर सब्जेक्ट का पूरा नाम लिख दूंगा मैं इस तरह से, और फिर यहाँ पर उसका मैं कोड डाल दूंगा। फिर यहाँ पर जो मेरा सेकंड सब्जेक्ट है, सेकंड सब्जेक्ट है मेरा यहाँ पर फिजिक्स का, वो मैं यहाँ पर मेंशन कर लूंगा, राइट। तो सेकंड सब्जेक्ट मेरा कौन सा है यहाँ पर, वेव्स एंड ऑप्टिक्स है सेकंड सेमेस्टर में, तो इसको मैं यहाँ पर मेंशन कर लूंगा और ये मैं ब्रैकेट में यहाँ पर कोड को डाल दूंगा उधर, ठीक है। तो यहाँ पर डालूंगा मैं वेव्स एंड ऑप्टिक्स, आ गई वो शीट, तो यहाँ पर वेव्स एंड ऑप्टिक्स डालूंगा मैं ऐसे, एंड ब्रैकेट में कोड आ जाएगा इस तरह से। तो गाइस जो सबसे ज्यादा मेन डाउट आ रहा था Declaration form का यह था कि कैसे फिल करना है, तो इस तरह से फिल करना है। आप यहाँ पर टाइप भी कर सकते हो, टाइप करना चाहते हो, ठीक है। आपके पास आईपैड है, लैपटॉप के अंदर मॉडिफाई कर लेना और फिर आप आईपैड के अंदर नीचे सिग्नेचर भी मार सकते हो, उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हो बड़े आराम से। या फिर आप पहले इसको यहाँ पर टाइप कर लो, प्रिंट आउट निकाल लो, फिर नीचे सिग्नेचर कर लेना, क्योंकि नीचे सिग्नेचर भी करने ना मैं, राइट। तो प्रिंट आउट निकालो, फिर सिग्नेचर कर लो, फिर फोटो क्लिक करके उसकी पीडीएफ कन्वर्ट कर लो, ठीक है। तो आई होप ये टेक्निकल काम सब कर सकते हैं, ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है, ठीक है, कि आपको फोटो क्लिक करनी है और इसको पीडीएफ फाइल में चेंज कर लेना है, राइट। तो इस तरह से गाइस आपको यहाँ पर सारे सब्जेक्ट मेंशन करने हैं। अब ये क्यों करवा रहे हैं गाइस, बेसिकली गाइस देखो सीन क्या रहता है ना, किसी किसी यूनिवर्सिटी में सेम सब्जेक्ट के दो सेमेस्टर के अंदर एग्जाम होते हैं, तो वहाँ पर क्लियर नहीं होता, इसलिए यहाँ पर एक कोड भी मेंशन करवा रहे हैं साथ में कि आपका सब्जेक्ट नेम और साथ में कोड। कोड गाइस याद रखना है, बीएससी की जो मार्कशीट के अंदर आपके कोड डले हुए ना, यानी कि जिस यूनिवर्सिटी के अंदर आप अभी हो बीएससी या फिर बीटेक के अंदर, राइट, तो ये उन सब्जेक्ट्स के यहाँ पर ये कोड डलेंगे जस्ट रेफरेंस के लिए कि आपके यहाँ पर चेक किया जाएगा कि हाँ भाई आपके ये ये सेमेस्टर के अंदर ये ये कोर्सेज थे, राइट। तो वो इस प्रोसेस के दौरान वो इसको कंफर्म कर रहे होंगे यहाँ से देख करके कि आपके ये ये सब्जेक्ट्स आपकी एलिजिबिलिटी को पूरा कर रहे हैं। ओके, क्लियर है। तो इस तरह से आपको यहाँ पर Declaration form फिल करना है। अब इसके आगे और क्या था Declaration form के अंदर, देखो इसके बाद था guys I have submitted the following documents, please tick the submitted documents. तो गाइस जो जो आपने डॉक्यूमेंट सबमिट किए इस एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर उसके ऊपर आपको टिक करना है।
जैसे कि आपने यहाँ पर Qualifying Degree सर्टिफिकेट अभी आप नहीं कर सकते हो अभी, अगर आपकी यार बीएससी जो है या फिर बीटेक जो आपकी 2022 के अंदर कंप्लीट हुई थी तो आपके पास डिग्री सर्टिफिकेट हो सकता है कि हो, लेकिन अगर आप अभी 2023 में कंप्लीट करने वाले तो आपके पास ये नहीं होगा, तो इसको आपको तो यहाँ पर आपको इसको टिक नहीं करना है। फिर उसके बाद आपने यहाँ पर कौन कौन सी मार्कशीट दी है तो वो आप यहाँ पर अटैच करोगे कि लेट से आपने पहले तीन सेमेस्टर की दे दी, वन टू थ्री, तो आपने यहाँ पर तीन सेमेस्टर की दे दी है, तो आपको यहाँ पर इस तरह से टिक कर देना है। सेमेस्टर के ऊपर यहाँ पर टिक लगा दोगे, वन टू थ्री कर दोगे, या फिर इसको इरेज ही कर देना है यहाँ से, कंप्यूटर में आप इसको इरेज भी कर सकते हो, ठीक है, या फिर जस्ट ऐसे ऊपर टिक लगा देना कि भाई मैं सेमेस्टर के लिए मैंने यहाँ पर नंबरिंग लिखी है कि मैंने फर्स्ट सेकंड थर्ड सेमेस्टर के मैंने अपलोड कर दिए। ओके, इसके बाद नेक्स्ट लाइन में क्या है, I have not submitted the following documents as per requirement stated in the admission brochure for JAM 2023। तो अब मेरे को यहाँ पर उनके ऊपर टिक करना है जो आपके मिसिंग डॉक्यूमेंट है। ऊपर जो आपने सबमिट कर दिए उसके ऊपर टिक करना था, यहाँ पर जो आपके मिस हैं वो उसके ऊपर टिक करना है। तो आपका यहाँ पर Qualifying Degree सर्टिफिकेट मिस रहेगा अगर आपकी अभी बीएससी 2023 में हो रही है। अगर आपने लास्ट ईयर कंप्लीट कर ली थी तो मे बी आपके पास अपना सर्टिफिकेट हो तो यहाँ पर उसके ऊपर फिर टिक लगा लोगे, ठीक है, राइट, ओके। इसके बाद अगली चीज क्या है यहाँ पर कि आपकी कौन कौन सी मार्कशीट मिसिंग है, तो आप इसके ऊपर भी टिक लगा लोगे। एंड लेट्स से कि आपके पास फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेमेस्टर की यहाँ पर मिसिंग है तो यहाँ पर फोर फाइव सिक्स लिख के इसके ऊपर यहाँ पर टिक लगा लोगे इस तरह से। तो वो आपने यहाँ पर क्या बोला कि आपके यहाँ पर फोर्थ फिफ्थ सिक्स सेमेस्टर की अभी मिसिंग है, यानी कि अभी आपने अपलोड नहीं की है, राइट। तो अगर आपका ईयर वाइज है यार सिस्टम तो आप यहाँ पर फिर ईयर के ऊपर टिक लगा लोगे, ठीक है। तो अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पर चेंजेस कर लेना। तो इस तरह से गाइस ये फिल करना है आपको, राइट। अब इसके बाद गाइस यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, कुछ और चीजें लिखी गई हैं, उनको भी रीड कर लेते हैं। I understand that in absence of all document required as per the criteria of the admitting institute my admission would be considered as provisional, right. I understand that in the event of failing to provide document to ascertain the satisfying of minimum education qualification as per the deadline of the admitting institute, my provisional admission will be stand cancelled. तो गाइस अगर मैं डॉक्यूमेंट अपने देने से फेल हो जाता हूँ, राइट, तो मेरा एडमिशन जो है वो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो आपको बिफोर द डेट जो कि वन सितंबर दी गई है, आपको उससे पहले अपने प्रूफ यहाँ पर देने हैं। अब गाइस देखो डिग्री सर्टिफिकेट जो है ना काफी टाइम के बाद आता है, राइट, तो घबराना नहीं है, राइट। तो यहाँ पर आपका प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी काम करेगा, ठीक है। आपका जैसे एग्जाम होंगे, राइट, आपका जैसे रिजल्ट आ जाएगा तो डिग्री सर्टिफिकेट यार आने में टाइम लगता है, हो सकता है कि आपको एक साल लग जाए, दो साल लग जाए, डिपेंड करता है यूनिवर्सिटी के ऊपर। तो आपको प्रोविजनल सर्टिफिकेट तुरंत मिल जाता है, ठीक है। तो जैसे आपका रिजल्ट आ जाता है आपको अपना प्रोविजनल सर्टिफिकेट बनवा लेना और फिर यहाँ पर सबमिट कर देना है, ठीक है, ओके। तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, वो चीज़ भी हो जाएगी प्रोविजनल सर्टिफिकेट के साथ, ठीक है। अब इसके बाद यार क्या करना है आपको, यहाँ पर अपना डेट।
प्लेस यानी कि किस जगह से आप साइन कर रहे हो, ठीक है, और फिर यहाँ पर सिग्नेचर कर दोगे, जिस दिन कर रहे हो, जिस जगह से कर रहे हो, और यहाँ पर अपना सिग्नेचर कर दोगे और अपलोड कर दोगे, एंड दैट्स इट, आपका हो गया Declaration form रेडी, ठीक है। तो आई होप कि अब Declaration form वाली जो चीज़ है वो सभी को यहाँ पर अच्छे से समझ में आ गई होगी कि क्या सीन है, ठीक है भाई, राइट, ओके नाइस देन। तो ये था गाइस सारा का सारा Declaration form के बारे में। तो गाइस अभी बात करते हैं हम लोग आगे की, जो नेक्स्ट चीज है हमारे पास। अगेन गाइस डिक्लेरेशन एक और भी है यहाँ पर, तो इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर टिक कर देना है सभी के ऊपर। बेसिकली यार वही चीज़ें कि यार हमने अपने पूरे होशोवास में सब कुछ अच्छे से भरा है, तो वही सब यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर एक टिक कर लेना है सारे ऑप्शंस को, और उसके बाद फिर यहाँ पर जस्ट क्या कर देना है आपको, submit and proceed to payment. फिर आपको जस्ट Payment करना है एंड आपका जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। और एक चीज़ का ध्यान रखना, 27 अप्रैल के बाद आप यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं कर पाओगे अपनी प्रेफरेंस ऑर्डर के अंदर। तो प्रेफरेंस को गाइस ध्यान से भर लेना, ठीक है। प्रेफरेंस ऑर्डर के अंदर आप बाद में कोई भी चेंज यहाँ पर नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये था गाइस सारे का सारा एडमिशन प्रोसेस के बारे में। तो इस वीडियो के लिए गाइस सिर्फ इतना ही था। आई होप कि आपको सारी चीज़ें यहाँ पर अच्छे से समझ में आ गई होंगी। एंड इन केस गाइस अगर आप CSIR NET के लिए प्रिपरेशन करना चाह रहे हो, GATE के लिए प्रिपरेशन करना चाह रहे हो, डिस्क्रिप्शन में आपको कोर्सेज का लिंक मिल जाएंगे, वहां पर आप जाकर के एनरोल कर सकते हो। 25 अप्रैल से आपका ये बैच स्टार्ट हो रहा होगा, जो कि कंप्लीटली रिकॉर्डेड रहने वाला है with proper assignments, test series. तो मिलते हैं गाइस हम किसी और वीडियो के अंदर, एंड टिल then bye.